वेल्कम तो गेट समेशर आज की इस वीडियो में हम डिस्क्स करने जा रहे हैं वेरियस ओपरेशन इन फजी लॉजिक तो जैसा कि हमारे पास बूलियन लॉजिक में भी बूलियन एलजेब्रा भी मारे पास ओपरेशन होते हैं लाइक एंड ओपरेशन, और ओपरेशन, नौट ओपरेशन, ऐसी हमारे पास ओपरेशन हैं किसके अंदर फजी लॉजिक के अंदर और ये वीडियो एक्चली इंपोर्टन उनके लिए हैं जो इसपेशली competitive exams की तेहरी कर रहे हैं क्योंकि competitive exams जैसे की UGC NET के अंदर आपको हर साल इसके उपर question मिलेगा और बहुत ही easy level के questions जो है इसके उपर frame होते हैं लेकिन अगर आप university ये college level के exam की तेहरी कर रहे हो तो यहां पर सबसे पहले हम बात करते हैं कौन-कौन से operations है union, intersection, complement, bold union, bold intersection and equality तो यहां पर मैंने लिया हुआ है union हमारे पस universal set है 5, 10, 20, 25, 30, 40 और हमारे पस A जो है set fuzzy set है जिसके अंदर values हमारे पस दी हुई है हमेशा जब भी fuzzy set में values होंगी तो यहां पर हमारे को क्या दिया होगा x की value दिया होगी और 7 में हमें क्या दिया होगा mu, मतलब 7 में हमें membership value दिया होगी और हमेशा membership की value जो है वो 0 और 1 के बीच में लाई करती है यह मैंने already fuzzy logic की जो basic video बनाई थी introduction video उसमें मैंने explain किया हुआ है कि fuzzy set होता क्या है कैसे हम use करते हैं तो उसका link मैंने description box में दिया हुआ है आप एक बर जरूर उसको check कर लें यहां पर हम बात करते हैं तो हमारे पास a set है और एक b हैं तो इसके उपर मैं find out कर रहा है सबसे पहले union union का मतलब क्या है यहां पर union को जो हम और operation भी बोलते है boolean के according जो हम इसको और operation बोलते हैं लेकिन यहां पर अगर हम बात करें तो union का मतलब है maximum of mu ax, mu bx मतलब हमें क्या find out करना है maximum value find करना है दोनों set के अंदर मतलब अगर हमें question में आया हुआ है mu of a union b a union b अगर मुझे find out करना है तो a union b का जो है यहां पर क्या value आएगी दोनों set में से दोनों fuzzy set में से जो maximum value है मतलब यहां पर x की value 10 है यहां पर x की value 10 है तो obviously दोनों में से आप compare कर लो mu के यहां पर जाद है तो यहां पर mu की value 0.2 है यहां पर 0.4 है तो यहांनी 10,0.4 जो है वो maximum है तो इसको आपको consider करना है then 20.4 है यहां पर 0.1 है तो obviously 20.4 ज़्यादा बड़ी value है तो आप इसको consider करना है simple then 25 25.7 है यहां पर 0.9 है obviously आप 25.9 को ही यहां पर consider करना है because 9 जो है वो maximum है इन दोनों में से then 30 के point of view से देखे क्योंकि यहां पर x की value को x के साथ compare करना है मतलब x और x ब्राबर होना चाहिए अगर इनके इस नहीं भी है तो उसको तो definitely आप union के अंदर consider करी सकते हो जैसे यहां पर अगर set के अंदर हमें दिया हो a set के अंदर 5.2 अगर for example इस तरीके से दिया हो 5.2 और यहां पर हमारे पास 5.2 नहीं है तो definitely आप 5.2 directly इसमें consider कर सकते हो because a की value उसके competitively यहां पर कोई ही नहीं तो maximum अपने आप में क्या होगा यही maximum होगा तो आप यहां पर 5.2 लिख सकते हो अगर यह चीज़ mention है तो otherwise 30 के point of view से देखें तो 30 में से यहां पर 0.9 जो है वो maximum है इन दोनों में से then 41 है 40.6 है तो obviously 40 जो है वो mu की value 1 के साथ क्या है यहां पर maximum तो इस तरीके से जो है आप है union simple way से union fine load करना है और आपको इस तरीके से values को लिखने यहां पर जो कई बर cases में student फस जाते हैं 5,2 जैसा कि वह ने बताया अगर एक जगा दिया हुए दूसरी जगा नहीं दिया हुआ तो आप इसको यहां पर 5,2 लिख सकते हो क्योंकि union generally क्या आता है दोनों का addition मतलब जो एक set है हमारे पास A और दूसरा set है B तो obviously A की values, B की values और जो common है वो तो ही है तो वही same चीज हम यहां पर लेके चलते हैं लेकिन यहां पर थोड़ी सी अलग है that is maximum हम maximum find out करते हैं कि जहां पर mu की value maximum हो then हमारे पास अगर next इस तरीके से question दिया हो कि दोनों में से values same है मतलब 10,0.2 10,0.2 तो obviously आप किसी को भी लिख सकते हो because दोनों equal है तो यानि अपने आप में maximum है तो इस तरीके से हमें A union B जो है find out करना है आप इसको note कर सकते हो then next हम operation की बात करते हैं यहां पर intersection की intersection intersection का मतलब क्या है minimum simple बस आपको minimum find out करना है यहां पर जैसे 10,2 दोनों में से minimum कौन से है 0.2 then 20 के point of view से minimum कौन से है 0.1 30 के point of view से 25 के point of view से minimum कौन से है 25.7 0.9 obviously 0.7 जो है वो minimum है 30 के point of view से 30,0.2 minimum है और 40,0.6 minimum तो इस तरीके से आप mu A intersection B जो है वो इस तरीके से लिख सकते हो अब यहां पर अगर इस तरीके से दिया हो कि 5,2 और यहां पर नहीं दिया हुआ 5,2 फिर आपको consider नहीं करना है because यह common नहीं है दोनों के अंदर union में consider करना है लेकिन intersection में यह common नहीं है तो obviously हम इसको consider नहीं करेंगे तो इस तरीके से हमें यहां पर लिखना है तो ऐसे आप यहां पर values जो है वो intersection की find out कर सकते हो एक और point यहां पर मैं बताना चाहता हूँ इसको भी आप note कर लिजे एक और point मैं यहां पर बताना चाहता हूँ कि जो values हैं यहां पर जैसे मैंने already values दे रखी है x की value mu x की value mu x की value membership x की value membership कई बार हमें यह values निकालनी भी पड़ती है मतलब हमें formula जिया होते है जैसे x is equal to x plus 2 या x divided by x plus 5 इस तरीके से कोई ना कोई formula दिया होगा तो आप x मतलब यह वाली value जो left hand side values है उसको हम x value बोल रहे है तो उसको आप put करके और find out कर सकते हो membership की value कई बार यह direct नहीं भी दी होती तो आप easily उस वे से भी find out कर सकते हो then compliment compliment का simple सा मतलब है 1 minus mu a मतलब अगर आपको a का compliment निकालना है मतलब mu a निकालना है यहां पर compliment इसका तो 1 minus mu है तो यहां पर 10 जो है वो क्या बन जागा 10, 0.8 obviously 10, 1 minus 0.2 करोगे तो क्या बन जागा 0.8 then 20, 0.6 then 25, 0.3 then 30, 0.1 then 40, 0 तो इस तरीके से जो है आपका answer जो है वो compliment का आ जाएगा बस जितनी भी mu values है वो 1 minus करनी है यह 1 minus करके आपका जो answer आ रहा है that will be the simply compliment जिसको हम not operation बोलते हैं कहाँ पर? boolean के अंदर intersection को हम and बोलते हैं कहाँ पर? boolean के अंदर तो वही same कहानी है लेकिन इसलिए मैं यह video लेके आए हूँ क्योंकि यह बहुत मार आते हैं इसके ओपर questions और student जो है वो confused हो जाते हैं कि कैसे find out करनी है तो एक बहुत ही basic सा operations है then next हमारे पास यहाँ पर bold union bold union को हम सबसे पहले तो आप देख लिजी denote हम कैसे करते हैं जैसे हम आपके जो exor operation होता है जैसे exor operation होता है वही exor operation वाला ही symbol है एक तरह से bold union b तो यहाँ पर values कैसे निकालनी है minimum of 1, mu a plus mu b मतलब दोनों की value को add कर दो तो यहाँ पर दोनों की value को add करेंगे तो क्या answer आएगा 10, 0.6 दोनों की value को add करोगे तो 10, 0.6 obviously फिर 1, 0.6 में से कौन minimum है मतलब 1 तो already है यहाँ पर यह भी हो सकते है कि value आपकी 1 से ज़्यादा आजाए इसी example में आएगी value आपको simply mu a और mu b की values को add करना है corresponding to the x value तो x value जो है वो 10 है यहाँ पर तो क्या आगी 0.6 0.6 और यहाँ पर मेरे पास value है 1 तो 1, 0.6 में से minimum कौन obviously 0.6 minimum है तो इस तरीके से आपको उठानी है then 20, 0.4 और यहाँ पर 20, 0.5 1 तो यह क्या बन गया यहाँ पर बन गया आपका 20, 0.5 तो obviously 0.5 और 1 में से कौन सा आपका minimum है 0.5 तो इस तरीके से बस आपको चलते जाना है then एक और value में यहाँ पर आपको निकाल के दिखा देता हूँ 25, तो 25 देखो यहाँ पर 0.9, 0.7 0.9 और 0.7 को add करोगे तो क्या आएगा आपका answer यह आएगा 25, 1.6 1.6 आप देखो 1.6 तो कभी membership होई नहीं सकती membership की value 0 और 1 के बीच में ही लाई करती है मलब आइदर 0 और 1 भी है और उसके बीच में तो 1.6 तो होई नहीं सकती इसलिए 1 और 1.6 में से जो minimum है क्योंकि अगर 1 से उपर जाती है तो हमें 1 को उठा लेना है तो यानि आपका answer जो क्या बन जाएगा 25, 1 बस इस तरीके से आपको find out करनी ऐसी ही आप corresponding next values जो है वो find out कर सकती हूँ then same हमारे पास आता है next bold intersection bold intersection में हम क्या करने maximum of 0, mu a plus mu b minus 1 मतलब इन दोनों को add करके minus 1 कर दो और 0, वो value से जो भी maximum है उसको निकालो कैसे यह देखो यहाँ पे हमारे पास 10, 0.2 plus इन दोनों को value को add करना है corresponding to the x value तो x value यहाँ पे 10, 10 है तो कितनी आई 0.2 और 0.4 minus 1 तो obviously दोनों values के आई 0.6 minus 1 which is what minus 0.4 तो minus 0.4 जो है again यह value आई नहीं सकती क्योंकि membership की value 0 और 1 के including ही है उसके बीच में ही है तो minus 0.4 नहीं लिखनी आपको maximum of 0, 0.4 का जो negative value उनों में से obviously कौन maximum है 0 maximum है तो 10, 0 बस आपको simply find out करना है then 20 की एक और value में आपको निकाल के दिखा देता हूँ 0.4 plus 0.1 क्या value हागी 0.5 तो 0.5 minus 1 जब यह करोगे तो answer क्या हैगा again 0.5 minus का लेकिन minus में हो नहीं सकती तो obviously maximum of 0 तो यानि 20, 0 बस इस तरीके से लिखते जाओ एक और value हम find out कर लेते हैं जैसे 25 की value find out कर लेते हैं तो 25, 0.7.9 तो क्या बन गया 0.7 plus 0.9 1.6 1.6 हो गया इन दोनों का addition minus 1 minus 1 करोगे तो क्या answer आया 0.6 0.6 जो है वो answer आया तो ये positive value आई तो 0 और 0.6 में से maximum कोन है obviously 0.6 maximum है तो बस simple उसको लिख दो this is how you have to simply solve तो corresponding to 30 के लिए find out कर लो 40 के लिए जितनी भी values है X की उन सब के लिए find out कर सकते हैं तो इस तरीके से हम values find out करते हैं then हमारे पास आता है next equality equality का मतलब क्या है A is equal to B if mu of A x is equal to mu of B x for all बस ये point यहाँ पर याद रखना for all है मतलब corresponding to 10 यहाँ पर 10 की value कितनी है 0.4.2 ये दोनों ब्राबर नहीं है तो यानि ये equality नहीं है क्योंकि ये condition for all के लिए मतलब यहाँ पर 10,2 होता है यहाँ पर 10,2 20,4 20,4 25,7 25,7 मतलब सारी values बराबर होनी चाहिए सारी की सारी लेकिन एक भी अगर नहीं बराबर होई तो obviously ये क्या हो जाएगा inequality जो है वो next property जो है वो बन जाएगी इस तरीके से बस आपको simply values find out करनी है properties यहाँ पर और भी बहुत है आप product भी find out कर सकते हो product का मतलब है simply multiplication जैसे mu of ax dot mu of bx इसको अगर आपको find out करना है product को कैसे करोगे हर एक value के लिए find out करना है तो 10 दोनों values को multiply कर दो तो क्या बन जाएगा 10,0.2 into 0.4 ये बन जाएगा आपका 0.08 जब आप इनको multiply करोगे 0.2 और 0.4 को तो इस 0.08 बन जाएगा इस तरीके से आप 20 वाली को 25, 30 सारी values को आप multiply कर दो तो इस तरीके से आपकी product तो properties main आपकी properties यही है लेकिन और extend आप जितनी मर्जी कर सकते हो और इसी के उपर ही maximum आपको questions बिलेंगे Thank you